हेलो मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से आशा करते हैं आप और आपके परिवार वाले अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। मित्रों, मनुष्य के जीवन में ग्रहों की गणनाओं के अनुसार कई प्रकार के महत्वपूर्ण घटनाएँ जीवन में घटित होती रहती हैं। ऐसे में ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भविष्य में होने वाली विभिन्न घटनाओं का आकलन करके मनुष्य के जीवन में जो शुभ घटनाएँ हैं उन्हें और ज़्यादा शुभ बनाया जा सकता है और और जो कि विभिन्न प्रकार की ऐसी घटनाएँ हैं जो कि मनुष्य को व्याकुल कर सकती हैं, विचलित कर सकती हैं, परेशान कर सकती हैं, तो उन घटनाओं में के बदले आप कुछ ऐसे उपायों को करके जीवन को बदल सकते हैं और आने वाले भविष्य को बेहतरीन, सुंदर और लाभप्रद बना सकते हैं। मित्रों, ज्योतिष गणनाओं के अनुसार ग्रहों के राशियों में परिवर्तन होने की वजह से, ग्रहों में परिवर्तन की वजह से तथा कई प्रकार के शुभ क्रियाकलापों की वजह से आप जीवन में लाभ की प्राप्ति भी आसानी से कर सकते हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपका आने वाला समय कैसा रहने वाला है। आज का यह वीडियो आपके लिए बेहतरीन रहेगा क्योंकि ज्योतिष गणनाओं के अनुसार हम आपको बताने वाले हैं कि आपके जीवन में कौन सी घटनाएँ घटित होने वाली हैं, किस प्रकार से धन की देवी माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न कर सकते हैं, माता लक्ष्मी जी और भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से किस प्रकार धन धान्य से आप परिपूर्ण हो सकते हैं, जीवन में रुपए पैसे की प्राप्ति कर सकते हैं, कार्य व्यापार व्यवसाय लव लाइफ के क्षेत्र में भी किस प्रकार उज्जवल भविष्य की कामना कर सकते हैं, उज्जवल सफलताओं को प्राप्त कर सकते हैं और कार्य क्षेत्र में जिस भी प्रकार की जो भी परेशानियां, तकलीफें और आपको कष्टों का सामना करना पड़ रहा है, यह कष्ट आपके व्यापार से जुड़ी, आपके व्यवसाय से जुड़ी या आपके करियर व्यवसाय से जुड़ी हो सकती हैं, तो इन सभी से किस प्रकार आप छुटकारा पा सकते हैं। मित्रों, आपको बताएंगे आपके जीवन के बारे में और आपके लव लाइफ के बारे में, आपके स्वास्थ्य व्यापार करियर के क्षेत्र में किस प्रकार सफलता को प्राप्त कर सकते हैं, घर में होने वाले गृह क्लेश या पारिवारिक मतभेदों को किस प्रकार दूर कर सकते हैं। मित्रों, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से। वीडियो को आखिरी तक देखिएगा। उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप इस वीडियो को पूरा गौर से सुनें, समझें और वीडियो में बताई गई बातों को आप अपने जीवन में जिस हद तक अनुसार आप उतारोगे, आपको उसी के अनुसार और अपने कर्म के अनुसार अपने भविष्य को सुधारने का मौका भी प्राप्त होने वाला है।
तो मित्रों, आपको बताने वाले हैं कि आज का दिन आपके लिए उन्नति दिलवाने वाला रहेगा। आने वाला समय कार्यक्षेत्र, व्यापार, लव लाइफ के क्षेत्र में आपका बेहतरीन साबित होगा। आयात निर्यात के क्षेत्र में भी लाभ की प्राप्ति होने वाली है। जो लोग नौकरी पेशा वाले हैं मित्रों, जिन लोगों का नौकरी लग चुका है, जो लोग नौकरी करते हैं, उन लोगों को कार्यक्षेत्र में उन्नति की प्राप्ति होगी और तरक्की देखने को मिल सकती है, तरक्की मिलती हुई दिख रही है। लेकिन आपको अपने प्रयास को लगातार सफलता की ओर ले जाने का कार्य करना होगा। मित्रों, आप परेशान न हो, आप बिल्कुल भी चिंतित न हो। आप अपने जीवन में, दिनचर्या में अपने आप को सम्मिलित करके कार्यक्षेत्र में काफ़ी बड़ी खुशखबरी को प्राप्त करने वाले हैं। जो लोग अविवाहित हैं, जिन लोगों के विवाह के मार्ग में विभिन्न प्रकार की घटनाएं, विभिन्न प्रकार की बाधाएं उत्पन्न हो रही हैं और वह काफ़ी लंबे समय से प्रयास कर रहे हैं, परंतु फिर भी उन लोगों के विवाह के मार्ग में आए दिन कोई न कोई बाधाएं आ रही हैं। वैसे में आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशि के स्वामी राशि के परिवर्तन होने की वजह से इस क्षेत्र में आपको सफलता मिलती हुई दिख रही है। मित्रों, अगर आप अविवाहित हैं तो आपके विवाह के बेहतरीन अवसरों की प्राप्ति होंगी, विवाह के बेहतरीन मौके मिलेंगे और विवाह के एक अच्छा विचार भी आपके मन में आने वाला है। अच्छे परिवारों में आपका विवाह तय हो सकता है, जिनकी वजह से आपका आने वाला भविष्य, आपके बच्चे का आने वाला भविष्य भी काफ़ी उज्जवल रहेगा। आपके होने वाले जीवन साथी आपका पूर्ण सहयोग करने वाली हैं। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आप विदेशों से आयात निर्यात का व्यवसाय अगर करते हैं, अगर आप एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर बिजनेस करते हैं, तो मित्रों उनके क्षेत्र में भी आपको बहुत बड़ा डील मिलने वाला है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति इस समय आपके राशि के ग्यारहवें भाव में गोचर करने वाले हैं। राशि के ग्यारहवें भाव में गोचर करने की वजह से आपको धन धान्य में बढ़ोतरी होंगी, मान सम्मान में बढ़ोतरी होंगी, ऐश्वर्य की प्राप्ति होंगी, इज्जत के क्षेत्र में भी काफ़ी वृद्धि देखने को मिलेगा और आपको पहले से ज़्यादा खुशियों की प्राप्ति होंगी, पहले से ज़्यादा आपको धन धान्य की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप इस समय किसी पुरानी बात को लेकर परेशान हैं, अगर आप किसी पुराने झगड़े को लेकर, झंझटों को लेकर या किसी मतभेद को लेकर परेशान हैं, तो आप परेशान न हों, क्योंकि आपकी परेशानी बहुत जल्द भगवान श्री हरि विष्णु जी दूर करने वाले हैं। भगवान श्री हरि विष्णु जी की कृपा से कार्यक्षेत्र के साथ साथ आपको लव लाइफ के क्षेत्र में भी काफ़ी बड़ी और उज्जवल सफलता की प्राप्ति होती हुई दिख रही है। मित्रों, इस समय आप किसी पुरानी गलतियों को लोगों के सामने ला सकते हैं या फिर लोग ही आपकी पुरानी गलतियों को कुरेद कर निकाल सकते हैं, जिनकी वजह से आप इस समय परेशानी में फंस सकते हैं। लेकिन परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यह आपके समय परीक्षा की घड़ी चल रही है और इस परीक्षा में आप उत्तीर्ण होगे और बेहतरीन सफलताओं को भी प्राप्त कर सकोगे। मित्रों, अगर आप विवाहित हैं और आपका संतान है तो मित्रों आपको बताना चाहेंगे कि आपको संतान सुखों की प्राप्ति होंगी और संतान भी आपका सहयोग करने वाला है। माता पिता से आपको पूर्ण सहयोग की प्राप्ति होंगी। आप किसी भी कार्य को कर पाने में आसानी से सक्षम होंगे। दोस्तों के साथ आप कहीं घूमने फिरने और किसी नई मनोरंजक स्थान पर घूमने का प्लान बना सकते हैं। हाँ, परंतु आपको बेफिजूल के खर्चों पर इस समय लगाम लगाने की जरूरत होगी। बेफिजूल के खर्चे आपकी परेशानी को ला सकते हैं, बड़ी समस्याएं खड़ी कर सकता है। इसलिए आपको इस समय बेफिजूल के खर्चों को करने से बचने का प्रयास करना होगा। आर्थिक स्थितियों को बेहतर बनाने के लिए आपको लगातार प्रयास करने होंगे। आपके जो कार्यक्षेत्र में शत्रु हैं, आपके विरोधी हैं या जो भी आपके अगेंस्ट हमेशा रहते हैं, उन सभी पर आप विजय की प्राप्ति कर सकोगे और आपका विजय निश्चित दिख रहा है। मित्रों, आप अपनी बुद्धि और चतुर्बुद्धि के कारण उन सभी शत्रुओं को परास्त कर सकोगे और उन शत्रुओं की चाल को समझकर आप अपने जीवन में काफ़ी बेहतरीन स्थितियों को प्राप्त कर सकते हैं और लाभ प्राप्त कर सकते हैं। मित्रों, आज अगर आप किसी संतान से कोई भी वादा करते हैं तो आप अपने वादे को पूरा करने की अवश्य कोशिश करें। वादों को पूरा करना आपके जीवन में लाभ दिलवाएगा। अगर आप वादा करते हैं तो आप वादा भी पूरा करें, नहीं तो आपके संतान नाराज हो सकते हैं। मित्रों, जो लोग बेरोजगार हैं, जिन लोगों को रोजगार के क्षेत्र में काफ़ी मेहनत करने के बाद भी सफलता नहीं मिल रही है या आप बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, तो आपको बताना चाहेंगे कि आप किसी भी इंटरव्यू में जाने से पहले, किसी भी कार्य को पूरा करने से पहले या कहीं भी नौकरी मांगने जाने से पहले आपको एक उपाय करना है। आपको गाय को हरा चारा जरूर खिलानी है और गाय को हरा चारा खिला दें, इससे आपके सभी बिगड़े कार्य बनेंगे और कार्यक्षेत्र में काफ़ी ज़्यादा सफलता की प्राप्ति होने वाली है। आपके सभी बिगड़े कार्य बनेंगे। आप अपने पूर्वजों को याद कर लें, पूर्वजों को याद करके घर से बाहर निकलें या फिर आपके घर में मंदिर होगा, मंदिर में आप जाएं। आप घर से बाहर निकलने से पहले मंदिर में जाएं, मंदिर में सभी देवी देवताओं को स्मरण कर लें, उनके सामने नतमस्तक होकर प्रणाम करें और आप अपने काम के बारे में उनसे कहें। उसके बाद आप उस कार्य के लिए घर से बाहर निकलें। ऐसे में आपका काम ज़रूर बनेगा और आपके सभी बिगड़े हुए कार्य भी बनेंगे और आपके जो भी मनोकामनाएं हैं वो अवश्य पूरी होगी। कार्यक्षेत्र, व्यापार, व्यवसाय, लव लाइफ के क्षेत्र में भी आपको बेहतरीन सफलता की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, जो लोग प्रॉपर्टी डीलर हैं, जो लोग निवेश करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, उन लोगों को बताना चाहूँगा कि आपका समय समय काफ़ी अच्छा रहेगा, परंतु आप किसी भी इन्वेस्टिंग को करने से पहले अच्छे से समझकर बूझकर ही करें। आपको भाग्य का साथ मिलेगा, जिनकी वजह से आपका दिन खुशियों से भरा रहेगा, खुशियों से मंगलमय रहेगा। आपको गृहस्थ जीवन में बहुत बड़े समस्याओं का समाधान मिल सकता है। आपके जीवन साथी का सहयोग भी आपको मिलेगा। कार्यक्षेत्र में भी आपको काफ़ी प्रसन्नता मिलेगी। आपके मन में कई प्रकार के अच्छे विचार उत्पन्न होंगे जो आपको सफलता का सूचक होगा। मित्रों, अगर आप नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं तो आप अपने बॉस के साथ, अपने कलीग्स के साथ, काम करने वाले लोगों के साथ आप संबंधों को बेहतर रखने की कोशिश करें, उनके साथ चिकनी चुपड़ी बातों को करने का प्रयास करें और जो भी काम मिले उसे सबसे पहले करने का कोशिश करें। टीम वर्क करने का आप सबसे टीम को कमांड करने की बुद्धि को लाने का प्रयास आप जरूर करें। मित्रों, आपका दिन बेहतर बने, इसके लिए कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा के साथ जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां विंध्यवासिनी।